तो यह जो हमने अभी अभी दी है अपनी इस लास्ट टॉपिक में तो इसमें क्या प्रॉलम है कि यह जस्ट वीज्वल है और इस नहीं है आप इसके वहाब पर फिल्टर करना है तो आप फिल्टर नहीं कर सकते यहां पर मालीजी आपको अगर कि इस पर फार्मूला लगाना है या कुछ और लगाना है तो यहां आप इसी नहीं कर से क्योंकि आपकी फॉर्मेटिंग पे कोई भी calculation नहीं होता है तो इसके लिए हम यहां पी क्या करेंगे कैप्स में पी को लिखेंगे और इसके उप और एक bedding to या binding to नाम को font होता है मैं भी नीचे जा रहा हूं उतारों को जा बैंदिंग क्रॉस में हम यहां पे करते हैं को प्रोस के लिए और टिक के निशान के लिए हमारा एक आपको फॉंट ने कहा किया पी और ओको क्रॉस एंड टिक में आपको विजलाइज कर दिया बाट ओरीजिनल में यह आपके सामने पी ही है अगर आप इस लिटर लगाना चाहें को फॉर्मर लगाना चाहें तो असानी से लगा सकते हैं जिसे की एक्जाम्पल में आपको दिखा रहा हूं ठीक है अब यहां परना कोश्चन आता है यह जो हमने फॉंट अप्लाई किया यह फॉंट जो है पार्ट ओफ विंडो है अपरेटिंग सिस्टम का पार्ट एक्सव का पार्ट नहीं ऐसा हो सकता है इस यह फूचर में या किसी पीसी में एक वाल्ट अबलेबल नहों या कोई चुसक्त हो गया और लीट हो उसकी और श्रीयों इसमें क्या कैसे करें तो उसके तरीका है कि आप काफ में जीग को लिखें और फिर राइट क्लिक करके वो फॉर्मेट सेल में आया लाइमेंट में आया और इसको माइनस 45 डिगरी के एंगल पे रोटेट करें ठीक है यह आपका कुछ इस तरह से लिए इसलिए इसलिए आपने कलिवरी कर दिया ते एक जंप सब्सक्राइब कर निशान दिक रहा ना सब जी जी और क्रॉस के लिए आपके पास एक्स है यहां पर अगला उफ्सन आता है कि जो अलाइमेंट का यूज किया है कि इसी में उज़ और शीज में भी यूज हो सकता है तो चलिए अलाइमेंट के लिए आपको सिंपल सा एक एक जांपल देता हूं जैसे कि में पास नेम है और मैंने यहां पर डेट्स ले लिए अटेंटनेंसी टेक बुना रहा हैं इस तरह से अटेंटनेंसी हमने त्यार किया है कि इस नाम भी दे देता हूं और यहां पर परजेंट भी दे देता हूं इसको जो है मैं बॉर्डर अप्लाई कर देता हूं और पूरे सीट को सेलेक्ट करके डबल क्लिक करता हूं और इसको आटो फिट कर देता हूं अब मैं इसको प्रिंट करना चाहता हूं बट एक एरिया में प्रिंट नहीं हो रहा है चलो इसकी प्रोटेंट को हम लैंड्सकेप में कर देते हैं लेटर को हम एफोर साइज में लेते हैं इसकी प्रिंटिंग साइज को चोटा कीजिएगा तो दिक्कत का होगा कि अब कितना चोटा कीजिएगा तो प्रॉलम होगा कि विजलाइज नहीं होगा चोटा दिखेगा ना लेकिन मैं अपनी देटा में देख रहा हूं कि मेरा डेटा जो है कॉलम का डेटा स्मॉल है सिर्फ हेडिंग बढ़ा है है लोग है है हमने हेडिंग को सेलेक्ट किया और यहां जो औरियंटेशन है इसमें हमने इसको एक जरो टेक आप कर दिया ठीक है अब पूर्ट को सेलेक्ट किया और डबल क्लिक करूंगा किसी भी सीट के बॉरर पर किसी भी कॉलम के डिवाइडर बॉरर जो भी कहिए उस पे तो यह आपका छोटा हो जाए अब आपका अटेंडियंस भी सही से विज्वल हो रहा है और आपका हेडिंग में सही से अब बिल्कुल समझ में आगा से ठीक है तो यह हमारा यह था अलाइमेंट का उसके बार आगे बहुत तो आगे के जॉप्शन से उसको एक बार देख लेते हैं अब रैप टेक्स तो मिने बताई दिया रेकिन रैप टेक्स जो है एक और भी होती है यह जैसे रैप टेक्स मे करेंगे तो रैप हो जाता है स्पेस के कॉड़िक तो यह स्पेस कॉलन की साइज और साइज करता है इसके बाद तोड़ता है लेकि मुझे अपनी हिसाब से नीचे रालना है टाइप करते समय हमें टाइप किया मुझे आप नीचे टाइप करना है तो आल्टेंटर प्रेस की है तो क्या होता है कि आपकी कि साइज बढ़ जाती है अटम कि साइज अर्टकर từ करते हैं तो कॉल्म पर её दियर न रो में फिसनी है क्योंते है ने अर्य पॉरा मुझे जो करना है ओर ओगे करते हैं कि मेरा कॉलम का साइज आसए उसी साइज में मेरा तेक्स्ट हो जाए तोुस केस्स में हम हम यहां डायेंट में हमारे पास होता है दिछ गिभ zijंतों इस अब है कि कॉलर बड़ करेंगे तो अपने आपको ब्राभर खरेंगा छोटा कटा रिस तक होता है तक मुझें बहुत करना चाहते हैं उसे स्वारा हो इसके MAKSIMUM साई यहां पर ढाल दीज तो system bank और यहां आल दिया व पीध्यर है निग敢 की बात करें इसकी मर्स सेल तुम इतना बड़ा करूंग और पनी जाना ही मर्स करते कैरें हां सिसी में क्रोट क्या करता है कि इस दरह से आपने को घुर ली आपने वांड को जा लिए आपने बौर्डर को जा लिए और फिल को जाने लाए कुछ है नहीं कि यह थे बात करते हैं नंबर करतेंगे तो इदेशनल सेप्टेप्ट सकते हैं यह करणाइब देना है नहीं देट नॉमर्ड टाइम है यहां से आपका सेम टाइमिंग की है यहां पर अपना करन्टी लेकर तो इसमें जो आता है और कस्टम जो है में कि आज की टॉपिक पर जिद्धा ध्यान लिदे पाएगा कि इससे भी ज़्यादा हो इंट्रेस्टिंग और ज्यादा यूजफुल है आज की जो टॉपिक है उसके प्रैक्टिस करें कल हम आपके साथ इससे आगे पर डिस्कॉस करें